Hey guys welcome back to the channel super idea. Super ideas में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है और आज है 27 जून, उत्तराखंड की बड़ी खबरें इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो दून को तीसरे चरण का बेस्ट स्मार्ट सिटी अवार्ड मिला है, वाटर प्रोजेक्ट अवार्ड भी मिला, केंद्रीय आवास व शहरी मामलों के मंत्रालय में किया गया है चयन। तो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के सीईओ का कहना है कि सभी स्मार्ट सिटी अपनी परियोजनाओं पर किस तरह काम कर रही हैं, इसके आधार पर बेस्ट स्मार्ट सिटी का चयन किया गया है और देहरादून स्मार्ट सिटी को विकास परियोजनाओं पर सबसे तेजी से काम करने के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। पेयजल की उपलब्धता और घरों तक साफ पानी मुहैया कराने के कार्य पर भी केंद्र सरकार ने मोहर लगाई। इसके तहत पेयजल संबंधी परियोजनाओं का पेयजल स्काडा, पेयजल संवर्धन, वाटर एटीएम और स्मार्ट वाटर मीटर परियोजना पर काम किया जा रहा है। भारत सरकार की ओर से वर्ष 2020 के लिए ये अवार्ड दिया गया है, जो कि स्मार्ट सिटीज अवार्ड है, बेस्ट स्मार्ट सिटी, और ये वाटर प्रोजेक्ट अवार्ड के लिए चयनित भी किया गया है। बागेश्वर, चंपावत, पिथौरागढ़ के जिला अस्पतालों सहित हिमालयन अस्पताल, जोली ग्रांट वेकोरेशन कोरोनेशन अस्पताल देहरादून में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट्स का वर्चुअली लोकार्पण किया गया और एक ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट का शिलान्यास किया गया। इसके द्वारा प्रतिदिन 4.76 मीट्रिक टन ऑक्सीजन का उत्पादन होगा। पिथौरागढ़ में अजीम प्रेमजी फाउंडेशन की मदद से 600 एलपीएम का ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट लगाया जा रहा है। बागेश्वर में स्थापित ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट को समाज सेवी श्री गोपाल गोस्वामी जी ने सीएसआर के तहत प्रदान किया है। चंपावत, पिथौरागढ़ व देहरादून में स्थित ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट भारत सरकार द्वारा पीएम केयर फंड्स के तहत राज्य को मिले हैं। पिछले तीन माह में राज्य में स्वास्थ्य सुविधाओं को बढ़ाने के लिए तेजी से कार्य हुआ। कोविड की संभावित तीसरी लहर के दृष्टिगत सभी तैयारियां की गई हैं। आईसीयू, वेंटिलेटर्स, ऑक्सीजन बेड की संख्या में काफी वृद्धि की गई है। सीएचसी स्तर पर भी कोविड केयर सेंटर्स बनाई जा रही हैं। केंद्र सरकार के सहयोग से ऋषिकेश व हल्द्वानी में 500-500 बेड के आधुनिक कोविड केयर सेंटर बनाए गए हैं। इनमें सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध हैं। इन कोविड सेंटरों में बच्चों के वार्ड के साथ उनके माता-पिता के रहने की भी व्यवस्था की गई है। सीएससी स्तर पर ऑक्सीजन प्लांट लगाए जा रहे हैं। अभी राज्य में 17 ऑक्सीजन प्लांट कार्यशील हैं, जबकि 17 ऑक्सीजन प्लांट की स्थापना का कार्य चल रहा है। इसके अलावा 11 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट के लिए भारत सरकार से स्वीकृति मिल चुकी है। राज्य के अस्पतालों में पाँच हजार छह सौ पिचहत्तर ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और चौदह हजार तीन सौ उनचास ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध हैं। दो हजार चार सौ चौरानवे ऑक्सीजन कंसंट्रेटर और छह हजार दो सौ इकतीस ऑक्सीजन सिलेंडर जल्द ही राज्य को मिलने वाले हैं। तो covid 19 महामारी पर नियंत्रण हेतु स्वास्थ्य सुविधाओं का सुदृढ़ीकरण हुआ। अस्पतालों में ऑक्सीजन जनरेटिंग प्लांट का लोकार्पण किया गया, जो कि मैंने अभी सारी इंफॉर्मेशन आपको दी है। उत्तराखंड में कोरोना केस की बात करें तो 24 घंटे में मिले एक सौ चौसठ नए संक्रमित, दो की मौत, दो सौ बहत्तर मरीज हुए ठीक। वहीं सक्रिय मामलों की संख्या घटाकर 2510 पहुंच गई है। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक सात हजार छियासी लोगों की जान जा चुकी है।
क्षेत्र में 800 साल पुराना एक ताम्रपाता मिला है, ताम्र पत्र मिला है, जो कि तांबे का पत्र होता है बेसिकली। खास बात यह है कि यह एक ऐसा ताम्रपत्र माना जा रहा है जिसमें चंद वंश के किसी राजा के निधन की तिथि अंकित की गई है। एक स्थानीय परिवार के पास सुरक्षित इन ताम्र पत्र में चंपावत ज़िले के तामली क्षेत्र में 60 नाली ज़मीन दान किए जाने का ज़िक्र है। यह भूमि चंद राजा ज्ञानचंद ने पूर्व शासक अभय चंद के श्राद्ध पर दान की थी। खटीमा निवासी अमित कुमार पांडे का पैतृक गाँव चंपावत ज़िले के तामली में है। अमित ने बताया कि कुछ समय पहले वे अपने गाँव गए तो पैतृक घर के मंदिर में एक ताम्र पत्र रखा मिला। यह ताम्रपत्र कई पीढ़ियों से घर में था, लेकिन इसमें दर्ज जानकारियों और इतिहास को उसके इतिहास की उन्हें जानकारी नहीं थी। बरेली के एक मौलाना ने उत्तराखंड रक्षा अभियान के संस्थापक स्वामी दर्शन भारती का सिर कलम करने वाले को एक करोड़ रुपए का इनाम देने का ऐलान किया है। इस पर बरेली पुलिस ने मौलाना के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर उसे गिरफ़्तार कर लिया है। डेल्टा प्लस वेरिएंट को लेकर उत्तराखंड में अलर्ट, कोरोना नेगेटिव रिपोर्ट के बिना राज्य में नो एंट्री। उत्तराखंड में चारधाम यात्रा एक जुलाई से शुरू होने से पहले चमोली, रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी जिलों को covid 19 के टीके की अतिरिक्त खुराक शनिवार को उपलब्ध कराई गई। उत्तराखंड के इन्हीं तीन जिलों में चारधाम स्थित है। हाईकोर्ट की लताड़ के बाद भी उत्तराखंड सरकार खोलेगी चारधाम यात्रा। हाईकोर्ट ने अभी हाल ही में सरकार से चारधाम यात्रा को लेकर कई सवाल पूछे थे। कुंभ से लेकर अनेक आयोजनों से देश में फैल रहे कोरोना का उदाहरण भी सामने रखा। डेल्टा के नए वेरिएंट पर भी चिंता ज़ाहिर की, लेकिन उत्तराखंड सरकार ने एक जुलाई से चारधाम यात्रा खोलने की जो है मंजूरी दे दी है। तो ये थी दोस्तों उत्तराखंड से जुड़ी कुछ अपडेट। इसी तरीके से हर रोज चैनल से जुड़ी हुई अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जैसे ही उत्तराखंड की गाइडलाइंस आएँगी वो भी आप लोगों को मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.